इस वीडियो में मैं आपको मात्र आठ सौ रुपये में एक्सपायरी के दिन option trading लाइव करके दिखाने वाला हूं और मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप आठ सौ रुपये लगाकर हज़ार से ग्यारह सौ रुपये प्रॉफिट बना सकते हैं। कम से कम एक हज़ार रुपये प्रॉफिट कैसे बनेगा ये मैं आपको दावे के साथ इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। मैं और लोगों की तरह बड़ी बड़ी बातें नहीं करता हूँ, बल्कि जो कहता हूँ वो करके दिखाता हूँ। साथ ही option trading में मैंने कौन सा कॉन्ट्रैक्ट क्यों बाय किया ये सारी चीज़ें भी बताने वाला हूँ, ताकि आपको ये भी पता चल जाए कि option trading कैसे की जाती है और प्रॉफिट कैसे बनाया जाता है। तो आज मैं आपको option trading zerodha काइट में करके दिखाने जा रहा हूं। अगर आपके पास zerodha का DEMAT ACCOUNT नहीं है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उसका लिंक दे रखा है, उस पर क्लिक करके आप zerodha में अपना DEMAT ACCOUNT ओपन कर सकते हैं। तो मैं हूं अपने zerodha काइट के एप्लीकेशन में और एक डिस्क्लेमर भी आपको देना चाहता हूं कि ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है। आपको option trading करने से पहले खुद भी एनालिसिस ज़रूर करनी चाहिए। option trading बहुत ज़्यादा रिस्की होती है, शुरुआत में थोड़े थोड़े पैसे से ही option trading करें। मैं यहाँ पर बैंक निफ्टी के चार्ट को ओपन कर रहा हूँ। यह है बैंक निफ्टी का चार्ट। ये सब मैं आपको लाइव मार्केट में करके दिखा रहा हूँ। यहाँ से मैंने 15 मिनट का चार्ट लगा लिया है, इसे थोड़ा जूम करके देखता हूँ। जहाँ जहाँ पर रेड कैंडल है उसका मतलब है कि यहाँ पर बैंक निफ्टी नीचे गिरा है और जहाँ पर ग्रीन कैंडल बनी है उस टाइम पर बैंक निफ्टी ऊपर गया है। फिलहाल बैंक निफ्टी चौवालीस हज़ार आठ सौ छप्पन के आसपास चल रहा है और मेरा व्यू है कि आज बैंक निफ्टी नीचे गिरने वाली है और हो सकता है कि बहुत ज़्यादा बियरिश मार्केट देखने को मिले। चलिए निफ्टी फिफ्टी के चार्ट को भी देख लेते हैं। निफ्टी फिफ्टी फिलहाल उन्नीस हज़ार पाँच सौ के आसपास चल रहा है। देखिए निफ्टी फिफ्टी आज उन्नीस हज़ार चार सौ तिरसठ पर ओपन हुआ है। इसने अभी तक उन्नीस हज़ार पाँच सौ सैंतीस का हाई बनाया है और अभी तक का जो लो है वो उन्नीस हज़ार चार सौ उनतालीस का है। तो जब भी आप एक्सपायरी के दिन मतलब थर्सडे को option trading करते हैं तो उस दिन आपको तभी ज़्यादा प्रॉफिट मिल सकता है जब मार्केट बहुत ज़्यादा बुलिश हो, मतलब बहुत ज़्यादा ऊपर जाने के चांसेस हो, या फिर मार्केट बहुत ज़्यादा बियरिश हो, मतलब मार्केट बहुत ज़्यादा नीचे जाने के चांसेस हों। आप निफ्टी फिफ्टी या बैंक निफ्टी दोनों में option trading कर सकते हैं, लेकिन अगर आप एक बिगिनर हैं तो आपको निफ्टी फिफ्टी में ही option trading करनी चाहिए। मेरा व्यू है कि निफ्टी फिफ्टी आज गिरने वाली है। ऐसा इसलिए कि निफ्टी फिफ्टी की जो कंपनियां हैं उनका प्राइस भी नीचे गिर रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है कि बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि निफ्टी फिफ्टी आज गिरने वाली है, मतलब नीचे जाने वाली है। देखिए यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी नीचे गिरता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। अभी बारह बज रहा है, अभी हम थोड़ा सा और वेट कर लेते हैं। देखिए निफ्टी फिफ्टी नीचे गिरता हुआ आपको यहाँ भी दिखाई दे रहा है। ऑप्शन बाइंग में जब मार्केट के ऊपर जाने की संभावना होती है तो आपको कॉल मतलब सीई बाय करना होता है, और जब मार्केट नीचे गिरने की संभावना होती है तो पुट मतलब पीई बाय करना होता है। दोस्तों अगर आप एक बिगिनर हैं तो आपको हमेशा थोड़े थोड़े पैसों से ही option trading करनी चाहिए और आपको पहले इसे अच्छे से समझना चाहिए, वरना option trading में आपके सारे पैसे कुछ मिनटों में ही जीरो भी हो सकता है।
देखिए बारह बज के चौंतीस मिनट हो रहा है और निफ्टी फिफ्टी लगातार नीचे गिर रहा है और अभी ये उन्नीस हज़ार चार सौ तेरह के आसपास गिर चुका है। तो जब निफ्टी फिफ्टी नीचे गिरता है तो मैंने आपको बताया था कि ऑप्शन बाइंग में आपको पुट मतलब पीई बाय करना होता है। तो अभी ये गिरते गिरते उन्नीस हज़ार चार सौ तेरह के आसपास चल रहा है और मेरे अकॉर्डिंग अभी ये और गिर के उन्नीस हज़ार तीन सौ पचास के आसपास चला जाएगा। तो मैं उन्नीस हज़ार तीन सौ पचास का आज की एक्सपायरी में पुट मतलब पीई बाय कर लेता हूँ। देखिए मैंने निफ्टी फिफ्टी में उन्नीस हज़ार तीन सौ पचास का पीई मतलब पुट तीन अगस्त की एक्सपायरी में बाय कर लिया है और यहाँ पर यह ऑर्डर कंप्लीट भी हो गया है। अब यहाँ पर हमें पोर्टफोलियो पर जाना है, उसके बाद यहाँ पोजीशन पर आ जाना है। तो देखिए यहाँ पर आपको टोटल पी एंड एल में यहाँ पर आपको जो भी प्रॉफिट और लॉस हो रहा है वो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पर फिलहाल मुझे देखिए पैंतालीस रुपये, पचास रुपये, फिर सत्तावन रुपये, फिर पचास रुपये, यहाँ पर देखिए जो भी हो रहा है सब आपके सामने लाइव मार्केट में मैं करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पर देखिए मेरा प्रॉफिट कभी बढ़ रहा है कभी घट रहा है। आप यहाँ पर नीचे देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है निफ्टी थर्ड अगस्त उन्नीस हज़ार तीन सौ पचास पी ई। इसका मतलब यह है कि मैंने निफ्टी फिफ्टी का तीन अगस्त की एक्सपायरी का उन्नीस हज़ार तीन सौ पचास का पुट ऑप्शन यहाँ पर बाय किया है। पुट का कॉन्ट्रैक्ट मैंने यहाँ पर बाय किया है और उसमें जो भी आपको प्रॉफिट एंड लॉस है वो यहाँ पर देखिए आपको दिखाई दे रहा है। जब भी मुझे यहाँ पर प्रॉफिट होगा तो इसकी जो फिगर है मुझे यहाँ पर ग्रीन में दिखाई देगी और जब मुझे लॉस होगा तो यहाँ पर यही जो टोटल पी एंड एल में जो आपको फिगर दिखाई दे रही है वहाँ पर मुझे रेड में शो होने लगेगी। यहाँ पर देखिए मुझे यहाँ पर फ़िलहाल जो है यहाँ पर लॉस होना शुरू हो गया है, पंद्रह रुपये, पाँच रुपये, साढ़े बारह रुपये। देखिए इस तरीके से हमें यहाँ पर लॉस होता हुआ नज़र आ रहा है। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कभी मुझे प्रॉफिट हो रहा है, कभी मुझे लॉस हो रहा है। अब यहीं पर आपको पेशेंस बनाए रखने की ज़रूरत होती है। देखिए यहाँ पर फिर से मुझे यहाँ पर प्रॉफिट होना शुरू हो गया है, फिर देखिए मुझे लॉस होना शुरू हो गया है। तो यहाँ पर क्या होता है कई बार कि आप थोड़ा सा लॉस देखते हैं तो आप ये सोचते हैं कि भाई बेच के निकल जाओ, क्योंकि ऐसा ना हो कि मेरा और पैसा लॉस होने लगा है। और कई बार ऐसा भी होता है कि आपको थोड़ा मोड़ा प्रॉफिट होता है तो आपके पास पेशेंस नहीं होता और आप ये सोचते हैं कहीं ऐसा ना हो कि इससे ज़्यादा मुझे प्रॉफिट ना मिले और कहीं फिर से मुझे लॉस ना होने लगे, तो इससे अच्छा है भैया कि इतना ही प्रॉफिट लेके निकल जाओ। लेकिन अगर आपको option trading करनी है, option trading सीखनी है, तो इसमें आपको पेशेंस रखना होगा। सबसे पहले आपको लर्निंग में फोकस करना होगा। अब जैसे कि मेरा टारगेट जो है, आज मुझे लगता है कि मैंने जो आठ सौ बहत्तर रुपये में निफ्टी फिफ्टी की एक लॉट को यहाँ पर बाय किया है, वो मुझे कम से कम एक हज़ार रुपये तो बना के दे ही देगी। मतलब ये जो मैंने आठ सौ बहत्तर रुपये में एक लॉट को ख़रीदा है, उसको मैं कम से कम एक हज़ार या उससे प्लस में ही प्रॉफिट लेने के बाद ही बेचूंगा। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जो मेरा अनुमान है, मेरे हिसाब से आज मुझे ये और नीचे गिरने वाली है, मतलब मुझे यहाँ पर प्रॉफिट होने वाला है। क्योंकि यहाँ पर मुझे लगता है कि निफ्टी फिफ्टी आज ये गिरेगी तो मुझे मैं चूँकि आज मुझे लगता है कि निफ्टी फिफ्टी आज ये गिरेगी, इसलिए मैंने यहाँ पर जो है पुट ऑप्शन को बाय किया है। अगर मुझे लगता है कि आज निफ्टी फिफ्टी ऊपर जाएगी तो मैं यहाँ पर इसे कॉल ऑप्शन बाय करता।
देखिए फ़िलहाल मुझे यहाँ पर बत्तीस रुपये, दस रुपये, बाईस रुपये, सत्रह रुपये इस तरह का प्रॉफिट हो रहा है। लेकिन अभी मुझे देखिए अपने ऊपर भरोसा है, जो भी मैंने इसमें एनालिसिस किया है उसके हिसाब से अभी मेरा कहना यह है कि अभी निफ्टी फिफ्टी अभी और नीचे गिरेगी और मेरा ये जो प्रॉफिट है ये यहाँ से बढ़ के कम से कम भाई मुझे तो हज़ार रुपये चाहिए कम से कम, जो मैंने आपसे कहा है वो मुझे चाहिए तो चाहिए। अब देखते हैं मार्केट क्या करती है। मार्केट भाई किसी का ज़ोर नहीं चलता है, इसमें कुछ भी हो सकता है, लेकिन फिर भी अपने एक एनालिसिस होती है। देखिए यहाँ पर देखिए एक सौ सतहत्तर रुपये पचास पैसे का, एक सौ नब्बे रुपये, दो सौ तीस रुपये का प्रॉफिट होता हुआ नज़र आ रहा है। दो सौ सतहत्तर रुपये, दो सौ बयासी रुपये, तीन सौ रुपये, दो सौ बानवे रुपये। यहाँ पर देखिए मेरा प्रॉफिट जो है अब ये धीरे धीरे बढ़ना शुरू हो गया है। शुरुआत तो मुझे पहले प्रॉफिट हुआ, फिर लॉस हुआ, फिर प्रॉफिट हुआ, दस पंद्रह बीस रुपये तक का ये प्रॉफिट गया, चालीस पचास रुपये तक मेरा लॉस भी गया। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं, देखिए फिर से यहाँ पर कुछ कम हो गया था मेरा प्रॉफिट, फिर से ये बढ़ रहा है, दो सौ पचपन तक आ चुका है। अब इसी तरीके से मुझे यहाँ वेट करना है और ये वेट मुझे तब तक करना है जब तक मुझे लगता है कि मेरे हिसाब से मार्केट ये चल रही है। जैसे ही मुझे लगेगा कि मार्केट मेरे हिसाब से नहीं चल रही है, मुझे बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है या उतना नुकसान मैं नहीं झेल सकता हूँ, तो मैं यहाँ से इसे एग्ज़िट कर दूँगा। लेकिन उससे पहले मुझे यहाँ पर पेशेंस रखना होगा, क्योंकि जो भी मैंने इसमें अपने एनालिसिस, अपना दिमाग, इसमें जो भी अपना एक्सपीरियंस मैंने लगाया है उसके हिसाब से तो मुझे यही लगता है कि मुझे आज यहाँ से अच्छा खासा प्रॉफिट बन के ही मिलेगा। तो फिलहाल देखिए दो सौ बाईस रुपये अभी यहाँ पर देखिए फिर से इसी एक रेंज में घूम रहा है, दो सौ बाईस रुपये सत्ताईस, दो सौ चालीस, तीस, सैंतालीस, कुछ इस तरह के, कुछ इस तरह से मुझे यहाँ पर प्रॉफिट होता हुआ नज़र आ रहा है। यहाँ पर देखिए मैंने 50 क्वांटिटी, मतलब एक लॉट में 50 क्वांटिटी होती है शेयर की, तो उसको मैंने यहाँ बाय करा है। मैंने देखिए यहाँ पर एवरेज प्राइस दिखा रहा है सत्रह रुपये पैंतालीस पैसे का, मैंने इसे सत्रह रुपये पैंतालीस पैसे में ख़रीदा है। और फिलहाल इसका देखिए एल टी पी दिखा रहा है, लास्ट ट्रेडेड प्राइस दिखा रहा है तेईस रुपये तीस पैसे, ये बीस पैसे कुछ ऊपर नीचे हो रहा है। तो देखिए मैंने यहाँ पर सत्रह रुपये पैंतालीस पैसे में ख़रीदा है और इसे मैं जितने महंगे में बेचूंगा उतना ही ज़्यादा मुझे यहाँ पर प्रॉफिट हो जाएगा। तो फ़िलहाल देखिए तेईस रुपये पचहत्तर पैसे में इसकी लास्ट ट्रेडेड प्राइस यानी कि एल टी पी दिखाई दे रहा है। फ़िलहाल मुझे यहाँ तीन सौ पाँच रुपये का, तीन सौ सत्तासी, देखिए यहाँ से फिर से मेरा जो प्रॉफिट है वो बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। तो इस तरीके से आपको मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि देखिए option trading में आपका पैसा जो है वो दुगना भी हो सकता है और ज़ीरो भी हो सकता है। अब मैटर ये करता है कि आपने कितने अच्छे से इसकी लर्निंग करी है, आपने कितने अच्छे से एनालिसिस करा है, आपने मार्केट आपने मार्केट के सेंटीमेंट को कितने अच्छे से समझा है। और यहाँ पर एक चीज़ आपको और ध्यान रखना है कि यहाँ पर आपको अपने इमोशंस पर ज़रूर कंट्रोल करना है। देखिए यहाँ पर मेरा जो है प्रॉफिट फिर से यहाँ पर चार सत्तासी, चार पचासी, मतलब पाँच सौ के आसपास यहाँ पर मेरा प्रॉफिट बनता हुआ दिखाई दे रहा है। कुछ यहाँ पर कम हो जाता है, फिर कभी कुछ बढ़ जाता है, तो ये तो मार्केट है, ऊपर नीचे लगा ही रहेगा। तो मैं ये कह रहा था कि यहाँ पर आपको अपने इमोशंस पर बहुत ज़्यादा कंट्रोल करना होता है। अगर आपने अपने इमोशंस पर कंट्रोल नहीं किया तो यहाँ से आप एक दो बार तो प्रॉफिट बना लेंगे, लेकिन कई बार आप प्रॉफिट नहीं बना पाएंगे। आप अगर आपने दस, दस बार अगर आपने option trading करी तो हो सकता है कि आप सात आठ बार जो है लॉस खा जाएं। तो यहाँ पर आपको इमोशंस पर कंट्रोल करना होता है, आपको ग्रीडी नहीं बनना होता है, मतलब आपको लालची नहीं बनना है। अगर आपका ये जो भी आपके एनालिसिस है, अगर आपने अच्छे से एनालाइज किया है तो अगर आपको लगता है कि नहीं भाई आप जो सोच रहे हैं वही होगा मार्केट में, तो ही आप रुके, वरना अगर आपको लगता है कि जो आप सोच रहे हैं वो नहीं हो रहा, ओ, ओ माय गॉड, यहाँ पर देखिए 820, 835 मेरा प्रॉफिट यहाँ पे और तेज़ी से बढ़ने लगा है। ये प्रॉफिट हुआ था 17 और 12, 15, 17 रुपए से, अब यहाँ पर फ़िलहाल जो है आठ सौ सत्तानवे रुपये तक का मुझे प्रॉफिट हो चुका है। अब देखिए यहाँ से ये भी हो सकता है कि मार्केट दोबारा से ऊपर चले जाए और मुझे यहाँ पे लॉस होना शुरू हो जाए, लेकिन फिर भी क्या होता है कि एक एक्सपीरियंस आपका होता है, आप उस एक्सपीरियंस के बेस पे ये कह सकते हैं कि भाई आज मुझे लगता है, मेरी एनालिसिस ये कहती है कि आज मुझे इतना प्रॉफिट हो सकता है, उसी बेस पर मैं भी ये कह सकता हूँ। अब देखिए लास्ट तक देखते हैं क्या होता है, लेकिन फ़िलहाल जो मेरा एक्सपीरियंस है, जो मेरी लर्निंग है, उसके अकॉर्डिंग मैं आपको ये कह रहा हूँ कि आज मुझे, ओह, देखिए यहाँ पर मुझे एक सौ अस्सी, एक सौ बानवे, ग्यारह सौ पंद्रह रुपये तक का मुझे यहाँ पर प्रॉफिट होता हुआ नज़र आ रहा है। ग्यारह सौ सत्ताईस हो गया है, ग्यारह सौ सत्रह हो रहा है। कुल मिला के देखिए इसने एक हज़ार रुपये का यहाँ पर जो है, आंकड़ा पूरा कर दिया है। ग्यारह सौ बीस, ग्यारह सौ पंद्रह, ग्यारह सौ बाईस, इस तरीके से मुझे यहाँ पे प्रॉफिट होता हुआ नज़र आ रहा है। और देखिए फिर से यहाँ पे कुछ कम हो गया, नौ सौ पचासी, नौ सौ सड़सठ हो चुका है, नौ सौ बासठ हो चुका है, फिर से एक हज़ार पाँच हुआ है। तो इस तरीके से यहाँ पर देखिए घट रहा, बढ़ रहा, मेरा प्रॉफिट कम हो रहा है। लेकिन देखिए आप यहाँ पर आप ये देख सकते हैं कि अब मैं हम इतने ऊपर आ गए हैं कि लॉस नहीं हो रहा है हमें। अब यहाँ मेरे यहाँ पर जो कैपिटल है वो मेरी सेफ़ है। अब मुझे बस यहाँ पर ये देखना है कि मैं मैक्सिमम कितना प्रॉफिट यहाँ से उठा सकता हूँ। तो मेरा जो टारगेट था वो ये टारगेट था इस वीडियो को बनाते समय कि मैं कम से कम एक हज़ार या उससे ऊपर की जो प्रॉफिट है वो ज़रूर यहाँ से लेके जाऊँगा। मैंने 800 या आठ सौ बहत्तर रुपये कुछ मैंने इसमें लगाए हुए हैं, जो मैंने इसमें लगाए हुए हैं option trading में, और उसके वजह मुझे यहाँ पर कुछ एक हज़ार रुपये प्रॉफिट चाहिए था। तो देखिए यहाँ पर फिर से यहाँ पे कुछ कम हो चुका है, एक हज़ार पाँच, नौ सौ पंचानवे, एक हज़ार सत्रह, एक हज़ार बाईस, फिर से कुछ बढ़ रहा है, कुछ कम हो रहा है। कुल मिला के यही चलता रहता है मार्केट में। बस आपको अपने ऊपर भरोसा होना चाहिए, अपने एनालिसिस पे भरोसा होना चाहिए। और अगर आप एक बिगिनर हैं तो आपसे ही मेरा हाथ जोड़कर निवेदन है कि मेरे भाई आपको शुरुआत में सिर्फ छोटे छोटे अमाउंट से ही ट्रेड करना है, आपको बड़ी कैपिटल इसमें नहीं लगानी है, वरना क्या होगा कि आपको ज़्यादा कुछ आता नहीं होगा और आप नॉलेज की कमी में अपने सारे पैसों को वॉश आउट कर लेंगे, मतलब आप ज़ीरो कर लेंगे। फिलहाल जो मेरा टारगेट था वो मुझे अचीव होता हुआ नज़र आ रहा है। अब मैं इसे यहाँ पे सेल कर देता हूँ, उस पर मैंने क्लिक कर दिया और एग्जिट पर क्लिक कर दिया। इसके बाद मैंने यहाँ पर स्वाइप टू सेल पर क्लिक कर दिया, यहाँ पर डन पर क्लिक कर दिया। अब यहाँ पर देखिए दिखा रहा है टोटल पी एंड एल ग्यारह सौ सैंतीस रुपये पचास पैसे, मतलब यहाँ पर मैंने ग्यारह सौ सैंतीस रुपये पचास पैसे का प्रॉफिट जो है बुक कर लिया है। अब मैं आपको इसकी डिटेल दिखा देता हूँ, मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर इसके बाद मैं इसको और नीचे स्क्रॉल करता हूँ और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर देखिए और नीचे और नीचे मैं आता हूँ, थोड़ा सा और नीचे मैं यहाँ पर स्क्रॉल करता हूँ और देखिए सबसे नीचे आपको एक डिटेल दिखाई देगी। यहाँ पर देखिए एक ये आपको और थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल कर लेता हूँ तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है बाय एंड सेल। तो मैंने यहाँ पर बाय देखिए पचास क्वांटिटी करी, मतलब एक लॉट मैंने बाय किया था। बाय प्राइस था सत्रह रुपये पैंतालीस पैसे और बाय वैल्यू जो टोटल बनी थी वो आठ सौ बहत्तर रुपये पचास पैसे की थी। और यहाँ पर देखिए सेल में आपको दिखाई दे रहा है कि सेल भी मैंने पचास क्वान्टिटी कर दी, मतलब एक लॉट मैंने सेल कर दिया।
सेलिंग प्राइस क्या था मेरा, चालीस रुपये बीस पैसे था और टोटल सेल वैल्यू क्या थी, दो हज़ार दस रुपये की थी। मतलब आठ सौ बहत्तर रुपये में ख़रीदा, दो हज़ार दस में बेचा, मतलब ग्यारह सौ सैंतीस रुपये पचास पैसे का मुझे यहाँ पर प्रॉफिट आज जनरेट हुआ। मैंने मैं, मैंने यहाँ पर अपना प्रॉफिट जो है बुक करा है ग्यारह सौ सैंतीस रुपये पचास पैसे। सो इस तरीके से आपने देखा कि मैंने यहाँ पर आठ सौ बहत्तर रुपये या आठ सौ रुपये, मोटा माटी आठ सौ बहत्तर ही है, लेकिन मैंने जो कहा था कि आठ सौ रुपये के आसपास जो मैंने लगाया है उससे मैंने यहाँ पर हज़ार से ऊपर का प्रॉफिट बुक करने की बात मैंने कही थी, जो कि मैंने आपको करके दिखा दी है। तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से एक अच्छी लर्निंग के साथ, अच्छे एक्सपीरियंस के साथ और अच्छे कॉन्सेप्ट के साथ अगर आप option trading करते हैं तो यहाँ पर आपको अच्छा खासा प्रॉफिट भी हो सकता है। चलिए अब मैं आपको अपना बाय ऑर्डर और सेल ऑर्डर भी यहाँ से दिखा देता हूँ कि मैंने कब इसे बाय किया, कब मैंने इसे सेल किया। तो मैं यहाँ पर देखिए आपको दिखा रहा हूँ कि मैंने यहाँ पर देखिए एक बाय का ऑर्डर आपको दिख रहा है बारह बज के चालीस मिनट पर, जो कि कंप्लीट हो चुका है। और इसके बाद देखिए यहाँ पर आपको एक सेल का ऑर्डर भी दिख रहा है जो कि कंप्लीट हो चुका है तेरह बज के पाँच मिनट, मतलब एक बज के पाँच मिनट पर। मैंने बारह बज के चालीस मिनट पर इसे बाय किया है और एक बज के पाँच मिनट पर इसे मैंने सेल कर दिया। मतलब पच्चीस मिनट के अंदर मुझे लगभग एक हज़ार या इसमें तो फ़िलहाल आप देख ही सकते हैं कि ग्यारह सौ सैंतीस रुपये का प्रॉफिट मुझे पच्चीस मिनट के अंदर हो चुका है। तो इस तरीके से आपने देखा कि option trading kaise karte hain, option trading में कैसे पैसे कमाए जाते हैं। लेकिन आपको ये बात भी जानना बहुत ज़रूरी है कि option trading बहुत ज़्यादा रिस्की होती है। इसमें आपको थोड़े-थोड़े पैसे से ही ट्रेड करना चाहिए। अगर आप नए-नए हैं तो आपको बस एक आर एन डी मतलब रिसर्च एंड डेवलपमेंट के तौर पे इसमें पैसे थोड़े-थोड़े डालिए और सीखिए कि क्या होता है। आप जो सोचते हैं क्या ऐसा होता है, आपकी जो एनालिसिस है क्या वो कितनी सटीक बैठती है, कितनी गलत होती है। जब आप धीरे-धीरे ऐसा करेंगे तो एक दिन आएगा कि आप भी इसमें अच्छा खासा प्रॉफिट जो है जनरेट करना शुरू कर देंगे। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में से जरूर शेयर करें और business field को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलें, क्योंकि मैं ऐसी ही वीडियो आपके लिए लाता रहता हूं। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।